हम समय समय पर ये बताते रहते हैं कि जो बुद्ध से सम्मंदित बाते हैं जिनको उल्टा करके प्रिचायत किया जाता है बताया जाता है वो दरसल सच में हैं क्या जैसे बुद्ध रात को घर छोड़के भागे ये बिल्कुल जोटा है इसका एक वीडियो बनाया हुआ है आप देख सकते हैं और समराट असोग ने हत्यार रख दिये इसलिए हम गुलाम बने ये बिल्कुल जोटी बात है इसका भी एक वीडियो बनाया हुआ है वो आप जोटाना होता था वहाँ ऑन्होंने ये दुकोसल नहीं दिखाया ऐसी बात है धरसल गुद्ध से या सिद्धत गौतम से बड़ा दुनिया के अंदर आज तक कोई लड़ा का हुआ ही नहीं आएसा कोई व्यक्ति ही नहीं पैदा हुआ जसने हिंसा को हराया हो हिंसा का विरो लोगों को मार कर उसकी अंगुली की एक माला बनाता था इस validate उसका नाम अंगुली मान पड़ा जो बड़ा ही निड़े था यहां तक कि राजा की सैना भी उसका सामना नहीं कर पाते थी और बुद्ध ने अकिले ही उसका सामना किया और उसकी हिंसा को दूर किया निडर रहे उसी कड़ी में अगर आप देखेंगे और आप जानेंगे तो भुद्ध ने जितनी भी हिंसा थी उनका पूरा जवाब दिया कभी वो मुँझ चिपा कर नहीं भागे कभी वो उनके सामने से नहीं अटे नहीं उनको कभी भे लगा बेसिकली हिंसा जो पैदा होती है आदमी यव आदमी को मारता है तो सबसे पहले ये बात उसके मन में आती है फिर उसके बचन में आती है गाली गरोश में आती है फिर उसके वहवार में आती है जब वो मारता है या कोई हत्यार उठाता है या वो गायल करता है बुद्ध ने अपने अंदर की सारी हिंसा को खतम किया, अपने अंदर की सारी हिंसा से लड़े, सबसे पहले अपने अंदर की हिंसा खतम किया, अपने अंदर की हिंसा खतम करने के बाद फिर उन्होंने दुनिया की लोगों की हिंसा खतम किया, धन्यवाद धाम्वन्षरनं गच्छामे संग्वन्षरनं गच्छामे धाम्वन्षरनं गच्छामे संग्वन्षरनं गच्छामे